नमस्कार इस वक्त आप लाइफ तस्विरे देख रहे हैं हर्याणा के करनाल से करनाल की CIA1 साखा से गोल्डी बरार और गैंक्स्टर लॉरेंश बिसनोई कुख्यात गैंक्स्टर के नाम पर एक व्यक्ति अपने ही रिष्टेदारों से फिरौती मांगता है पूरे 5 करोड की उ पर जिस रिष्टेदार से फिरौती मांगी उसी व्यक्ति ने करता इंष्टा के बार आरोपी की सोर पर मदद की और सबसे बड़ी बात अब आपको बता दे कि उसने फिरौती कैसे मांगी उसने लॉरेंस बिस्नोई गैंक्स्टर लॉरेंस बिस्नोई और गोल्डी बरार के फिरौती मांगने के विडियो यूटूब पर देखे जी हाँ एक कूरियर के माध्यम से एक पत्र भेजा अपने ही रिष्टेदार को जो इंदरी के पास के बताया जा रहे हैं वहाँ पर उनको एक कूरियर के माध्यम से पत्र भेजा जिसमें उसने लिखा कि मैं गैंक्स्टर लॉरेंस बिश्नोई बोल रहा हूं और इस तरह से उसने बताया जा रहे हैं खुद एक मोटर साइकल पर सवार होकर मूँ पर कपड़ा बांध कर पानिबत के एरे कि आसपास जो उसने वो फिरौती के पैसे मंगवाए थे और सबसे बड़ी बात जो है ये मूल रूप से त्रावडी के रहने वाले बताये जा रहे हैं लेकिन सेक्टर TDI मॉल बताया जा रहे है TDI के आसपास जो है सोनिपत के पास जो है बुलाया गया था पैसे लेकर और ये भी धंकी दी गई थी कि अगर पुलिस को किसी तरह की कोई सूच ना दी तो उनके पूरे परिवार को जान से मार देगा फिलाल एक बार जो है निरिक्षक से बात करत और लॉरेंस विश्णोई के नाम से पांच क्रोड रुपए की फिरोति की मांग की गई थी और फिरोति की रकम भी अलग अलग जगें पर उन्हें लेने बारे उसमें मेंशन किया था सौनिपत पानिपत या इन जगों पर 18 तारीक के बार सर्मांग कैसे की गई थी नगत पैसे लेने के लिए मांग की गी थी पांस क्रोड रुपए और पैसे ना देने की सूर्थ में उनके परिवार वड़ों को मतलब बच्चों को या उनके परिवार वड़ों को मारने की धनकी पिसमें दी गई आरूपी कौन है क्या पढ़ा ल का बिजनस है वो राइस मेल की चलाते हैं और उनके फादर साथ और आड़त की दुकान भी है उमर की नहीं है सर्फ जी उनके रिलेटिव भी हैं ये और कहीं से दूर की उनकी रिष्टेदारी कंपिलेंट के साथ पड़ती है सब्सक्राइब इसके उपर काफी करज था ये सट्टा वगरा भी जुए में इसने पैसे कुछ हा रहे हैं ये बात डूरिंग इनिवस्टिकिशन हमारे सामने आई है और उसके इलावा भी इसके उपर कुछ अपना करज था जिसकी पूरती के लिए इसने इनसे पैसे की डिमा था और उसके मादम से उन्हें मांगी सब्सक्राइब बड़ी जल्दी ट्रेस आउट किया मामला किस परकार से ट्रेस आउट हो पाया और क्या क्या आप मानते हो प्लब्दी कैसे मिलिया आप लोग को देखिए इसकी साहब ने हमारे से ये में ये अपना इन्वस्टिकेशन ट्रांसफर की फि और उनकी डेरेक्शन में सपीश डाक्शन में और की सब्सक्राइब सब्सक्राइब लॉर्टी को गिरिदियों यूद्यों ने यूप्राइब पर इसने बताया है कि अब så करनार लोकल इन्होंने कोरियर से जो कमेटी चुलं के नसदीक हैं, वहां से इन्होंने कोरियर किया था तो रिष्टेदारी भी है सरे इंगे जी हाँ ये आपस में कोई दूरकीन के रिष्टदारी बढ़ते हैं रिष्ट करोड रुपे मंगे थे और एमाउंट का इसाइड किया था कि वी सोनिपत बगयरे में यह उन से टीडिया मौल के अंदर सोनिपत में यह आपि राक्षि कह से से पकड़ा गया इसन नहीं है एक यबारी में पांच करोड़ पे मांग रहा था स्था यह जो इन्होंने उसमें लेटर में में चिया था कि यदि उनको पैसे की यह फिरौती मंगी है वो अगर उसकी रखम ना दे गई तो उनके परिवार के साथ किसी भी टाइप का हाथसा भी कर से लोकल ही करनार से करवाय गया था वो इन्वस्टिकेशन का विशा है उनको भी हमने जोएन किया है इसमें उसका नहीं के लावा कोई शामिल अभी दग इसमें रिमांड लिया है नहीं पुलिस रिमांड लिया क्योंकि बेसिकली इन्से वह जो आरोपी नहीं मोटर साइकल और जो इनने चीज़ें इ इम दी थी श्री गुरविंदर सिंपेक्टर के देश्टा में टीम गठी दोने पर हमने इसको बीट निटना गाउंसे गिर्टार किया है और इसके पांस क्रोंट रूपए की फिरोती मांगी थी यह तरा बैसिकली त्रावड के रहने वाले हैं और करनाल में किराये पर रहत पाइब फैमली बैकराउंड कैसा है अच्छा है क्योंकि परिवार इसका साधन संपन है और इनका बिजनस है अपना तो क्या जूर्द पड़ी के फांस प्रोंट यह जो इसने जो पूस्ता से बतलाया इसने बतलाया कि उस तो पैसा ही फोन के माद्वें से सट्टा वगरा लगाया और कुछ बिजनस में से नुक्षान हुआ जो इसने मतलब जहां से इसने लेटर को पोस्ट करोके वहां कोरियों करवा था वहां पर कुछ समय सीचीव फूटेज मिले फूटेज के दोरा फूटेज को हमना धार बना करके हमने अपने मुखबरों से पूस्तास की पूरों ने बतला कि आदमी हो सकता है कुछ जो मुदई है मुदई ने कुछ इंटिव के से हमारे को बतला है नहीं ब्राम्द की जब अभी तक कोई पैसा नहीं दिया थर्टी एर है फिरोत्ती की रखम काप होचाने के लिए टीडी आइमाल सोनी पर तूर का रिष्तेदार है और आपस में मुदई इसको जानता भी है बाइफेस और ड्यूरिंग मतलब जो इसका हो आया है फोटो आया फोटो के दुरान मतलब जो बात सामने आई उसमें कुछ नाकतुई तो फिलहाल इस तरह का एक बड़ा मामला सामने आता है जहां पर कूक्याद गैंक्स्टर ल बता दे कि जो आरोपी है वो बीटेक पास है यानि एक इंजीनियर है अच्छे परिवार से संबंद रखता है जिसके बाद सट्टे बाजी जो बताया जा रहा है वो किया करता था ओनलाइन सट्टे खेला करता था जिसके कारण उसको यह सब करने की जरूरत पड़ी और उस पैसे मांगते हैं इसके बाद ही उसने पत्र लिख कर जो है उस व्यक्ति तक पहुँचाया कि उसको धंकी दी और इतपांच करोड की फरूरती मांगी और सोनी पत के पास पैसा पहुचाने के लिए बोला और सास साथ आब को बता दे कि आपस में रिष्टेदार लगते हैं इनके जी हाँ इनके रिष्टेदार हैं जो आरोपी है वो उस व्यक्ति के रिष्टेदार हैं दूर के रिष्टेदार बताया जा रहें पहले आर्थिक रूप से कई बर बताया जा रहें उनकी मदद कर चुके हैं लेकिन ये बड़ा मामला एक बार सामने आता है करनाल में जह में ये शिकायत पहले दर्च कराई गई गई फिर इसी आई एवन ने इस पूरे केस में एक बड़ी काम्याबी हासिल की निरिक्षा गुर्वंदर सिंग के अदेख्षता में एक टीम मनाई गई जिसके बाद जो है इस आरोपी को काबू किया जहां से इस आरोपी ने कुरियर और यही इस वीडियो को शेयर जूरोर करें और इस तरह अगर आपको भी कोई धमकी मांगता है कोई फुराती मांगता है तो एक बार पुलस में सूचना जुरूर दे अपील रहेगी इस वीडियो को शेयर करते हैं तस्वीरे हर्याना के करनाल से मैं आरती राना सी होगी अमन ग्रोवर के साथ करनाल से आप सबी के साथ लाइव धन्यवाद